So friends, स्वागत आप सभी का एक और नए वीडियो में और अभी अभी एक न्यूस निकल करे आ रही है Realme U1 के रिगार्डिंग के नया अपडेट रोलिंग आउट होना स्टार्ट हुआ है अगर आप उस अपडेट के वारे में जान चाहते हो तो मेरे टेलेग्राम ग्रूप को जान कर लेना यूँकि मैं जो भी न्यूस सबसे पहले शेयर करता हूँ टेलेग्राम और इंस्टाग्राम के ओपर शेयर करता हूँ तो जाकर के मुझे टेलेग्राम और इंस्टाग्राम को फालो कर लीजे तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम Realme U1 के नए अपडेट C.18 के रिगारिंग बात करेंगे कि अपडेट में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिले हैं और अपडेट सब करें रोल आउट कब होगा पूरी बात इस वीडियो में करेंगे अगर अपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आउटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहु servers एर हम इरे टेलिप्राम Yugoslav का चैनल मैंने पहले यहां पर आपको Realme 1 के रिगार्डिंग न्यूज दे दी थी उसके बाद मैंने आपको यूटूब के रिवीडिय अपलोड की और उसके बाद मैंने यहाँ पर Realme U1 के रिगार्डिंग आपको न्यूज दे दी यहाँ पर आपको देखने को मलता है 2.07 GB का अपडेट C.18 और यह अपडेट में सिर्फ आपको क्या फीजर्स जाइड होँ यह बताऊँगा बट लिंक मेरे पास अगर आपको कस्टम रॉम के उपर हो तो लिंक कस्टम रॉम का मेरे पास आचुका है लेकिन इस टॉक रिकबरी रॉम के उपर हो मानले यह और ऑफिशली रिकबरी के उपर हो तो उसका लेंक अभी तक नहीं आया है वेट कीजिए आपको जल्ड़ी अपडेट देखने को मिल जाएगा आरमेक्स 1831 EX11 C.18 आपको मॉडल नमबर देखने को मिलता है जो मॉडल नमबर यहां पर रियलमी U1 का है और चेंज लोग में आपको क्या देखने को मिलता है यह आपको आगे बताता हूँ तो C.18 का अपडेट आपको 2.7 GB का देखने को मिलता है और बात करें यह अपडेट सभी के रोल आउट अभी तक नहीं हुआ कुछ सेलेक्टिड यूजर्स को मिला है और यह अपडेट है आपको मेरे साफ से शायद आज से मिलना सभी के लिए स्टार्ट हो जाए बट मेरे साफ से वन विक तक वेट कीज़े सभी को यह वन विक तक रोल आउट हो जाएगा तो चलिए आपको बताता हूँ इसका पूरा चेंज लॉग सो फ्रेंट्स पूरे चेंज लॉग में अगर आप देखेंगे तो आपको सिर्फ यहाँ पर Android security patch देखने को मिलता है 2020 का और आपका जो network issue है उसको यहाँ पर fix किया गया है बस यही दो यहाँ पर आपको add किये गये हैं आपको यहाँ पर देखने को मिलता है March महीने का security patch और आपका network issue उसको solve किया गया है कुछ भी और ज्यादा आपको नए देखने को नहीं मिलता और friends अगर आपको update मिल चुका है तो मुझे comment section में जूरू comment करके बता देना क्यूंकि आपके लिए सबसे बहले आपको एक news प्रवाइड करवाने की पूरी की पूरी कोशिश करता हूँ चले मिलते हैं next video में